Hello friends, welcome to my YouTube channel DS Gyan Drishti. आज का जो मेरा वीडियो है वो आधारित है क्लास टेंथ का जो हिंदी है, इसका जो वर्णिका है, इसका पहला जो पार्ट है जिसका शीर्षक है दही वाली मंगम्मा। तो इस वीडियो हम लोग जानेंगे दही वाली मंगम्मा के VVI वस्तुनिष्ठ प्रश्न और उसके आंसर, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है 2024 के टेंथ के विद्यार्थियों के लिए। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल पर पहले बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो पहला प्रश्न है कि दही वाली मंगम्मा कहानी का कहानी का कहानीकार कौन है? ऑप्शन A Srinivas, option B Jaishankar Prasad, option C Bhaskar और ऑप्शन डी सुजाता। तो प्रश्न संख्या एक का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, दही वाली मंगम्मा कहानी के कहानीकार श्रीनिवास है। ऑप्शन बी है, प्रश्न संख्या दो है, मंगम्मा क्या बेचती थी? ऑप्शन से ए दूध, ऑप्शन बी दही, ऑप्शन सी मक्खन और ऑप्शन डी घी। तो प्रश्न संख्या दो का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा दही। प्रश्न संख्या तीन है, श्रीनिवास का जन्म कहाँ हुआ था? श्रीनिवास का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन से ए बिहार में, ऑप्शन बी उड़ीसा में, ऑप्शन सी मध्य प्रदेश में और ऑप्शन डी कर्नाटक में। तो प्रश्न संख्या तीन, श्रीनिवास का जन्म कर्नाटक में हुआ था, ऑप्शन डी इज राइट. प्रश्न संख्या चार है, दही वाली मंगम्मा कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? ऑप्शन से A Lakshmi, option B Mangamma, option C Parvati और ऑप्शन डी सीता। तो प्रश्न संख्या चार जो है, दही वाली मंगम्मा कहानी का प्रमुख पात्र जो है वो है मंगम्मा। प्रश्न संख्या पाँच है, दही वाली मंगम्मा कहानी का कथावाचक कहाँ से है? ऑप्शन से है पटना से, ऑप्शन बी दिल्ली से, ऑप्शन सी बेंगलोर से और ऑप्शन डी कलकत्ता से। तो प्रश्न संख्या पाँच का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, दही वाली मंगम्मा कहानी का कथावाचक बेंगलुरु से है। प्रश्न संख्या छः है, दही वाली मंगम्मा कहानी किसे संदेश देती है? ऑप्शन से ए माताओं को, ऑप्शन बी पुत्रियों को, ऑप्शन सी बहुओं को और ऑप्शन डी छात्रों को।
तो प्रश्न संख्या छः का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा बहुओं को। प्रश्न संख्या सात है कि मंगम्मा के परिवार में कुल कितने सदस्य थे? ऑप्शन से है दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार और ऑप्शन डी पाँच। तो प्रश्न संख्या सात का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा मंगम्मा के परिवार में कुल चार सदस्य थे। प्रश्न संख्या आठ है मंगम्मा की बहू का नाम क्या था? ऑप्शन से Ragamma, option B Najamma, option C Sanjamma और ऑप्शन डी कंजम्मा। तो प्रश्न संख्या आठ का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा मंगम्मा की बहू का नाम नजम्मा था। प्रश्न संख्या नौ है कि कथाकार को वर्षों से मंगम्मा कौन सी वस्तु दिया करती थी? ऑप्शन से ए दूध, ऑप्शन बी घी, ऑप्शन सी सब्जी और ऑप्शन डी दही। तो प्रश्न संख्या जो नौ है कथाकार को वर्षों से मंगम्मा दही दिया करती थी, अर्थात option D is right answer. प्रश्न संख्या दस है कि दही वाली मंगम्मा कहानी का हिंदू अनुवादक कौन है? ऑप्शन से A B R Narayan, option C Srinivas, option C Gopal Das और ऑप्शन डी ईश्वर पेटलीकर। तो प्रश्न संख्या दस का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा बी आर नारायण दही वाली मंगम्मा कहानी के हिंदी अनुवादक हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह है दही वाली मंगम्मा किस भाषा में रचित कहानी है? ऑप्शन से A Odia, option B Tamil Nadu Tamil, option C Kannada और ऑप्शन डी गुजराती। तो प्रश्न संख्या जो ग्यारह है दही वाली मंगम्मा कन्नड़ भाषा में रचित कहानी है। प्रश्न संख्या ग्यारह का ऑप्शन सी सही होगा। प्रश्न संख्या बारह है नगम्मा और नजम्मा के बीच झगड़ा मिटाकर अच्छा संबंध स्थापित करने का माध्यम कौन था? ऑप्शन से ए अगम मगम्मा का बेटा, ऑप्शन बी मगम्मा का पोता, ऑप्शन सी रगम्पा और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
तो प्रश्न संख्या बारह का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, मंगम्मा का पोता। प्रश्न संख्या तेरह है, कथावाचक को मंगम्मा क्या कहा कहती थी? कथावाचक को मंगम्मा क्या कहती थी? ऑप्शन ए बहन जी, ऑप्शन बी मौसी जी, ऑप्शन सी माँ जी और ऑप्शन डी काकी जी। तो प्रश्न संख्या तेरह का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, माँ जी। प्रश्न संख्या चौदह है, दही वाली मंगम्मा का कथावाचक कौन है? ऑप्शन से ए एक शिक्षिका है, ऑप्शन बी बेंगलुरु में एक संभ्रांत महिला है, ऑप्शन सी एक कलाकार है और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या चौदह का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, दही वाली मंगम्मा का कथावाचक बेंगलुरु की एक संभ्रांत महिला है। प्रश्न संख्या पंद्रह है, अधिक बुद्धिमान कौन थी? Option A Mangamma, option B गांव की एक अन्य महिला, ऑप्शन सी नजम्मा और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या पंद्रह का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी नजम्मा। प्रश्न संख्या सोलह है, मंगम्मा प्रतिनिधित्व करती हैं। <clears throat> ऑप्शन सी एक नगरीय महिला की, ऑप्शन बी एक ग्रामीण महिला की, ऑप्शन सी एक संभ्रांत महिला की और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या सोलह का जो सही जवाब हो जाएगा मंगम्मा प्रतिनिधित्व करती है, इसका सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, एक ग्रामीण महिला की। प्रश्न संख्या सत्रह है कि बहू की दशा है। ऑप्शन ए मगरमच्छ सी, ऑप्शन बी मछली सी, ऑप्शन सी सम्मान और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या सत्रह का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, बहू की दशा मगरमच्छ सी है। प्रश्न संख्या अठारह है, मंगम्मा मिठाई किसके लिए ले जा रही थी? ऑप्शन ए पोता के लिए, ऑप्शन बी पोती के लिए, ऑप्शन सी भांजी के लिए और ऑप्शन डी बहू के लिए।
तो प्रश्न संख्या जो अठारह है, मंगम्मा मिठाई किसके लिए ले जा रही थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, पोती के लिए। प्रश्न संख्या उन्नीस है, मंगम्मा कहाँ की रहने वाली है? ऑप्शन से ए अवलूर के पास किसी गांव की, ऑप्शन बी सातुर के पास किसी गांव की, ऑप्शन सी जलौन के पास किसी गांव की और ऑप्शन डी नागौर के पास किसी गांव की। तो प्रश्न संख्या उन्नीस, मंगम्मा कहाँ के रहने वाली थी? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए अवलूर के पास किसी गांव की। प्रश्न संख्या बीस है, दही वाली मंगम्मा शीर्षक पाठ में बहू ने सास से समझौता क्यों कर लिया? ऑप्शन से ए डर से, ऑप्शन बी प्रेम से, ऑप्शन सी मजबूरी से और ऑप्शन डी शौक से। तो प्रश्न संख्या बीस, दही वाली मंगम्मा शीर्षक पाठ में बहू ने सास से डर से समझौता कर लिया। Option A is right answer. प्रश्न संख्या इक्कीस है, अमराई का कुआं कहाँ है? ऑप्शन ए शहर में, ऑप्शन बी बाजार में, ऑप्शन सी रास्ते में और ऑप्शन डी रंगप्पा के खेत में। तो प्रश्न संख्या इक्कीस, अमराई का कुआं कहाँ है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी रास्ते में। प्रश्न संख्या बाईस है, क्यों री राक्षसी इस छोटे से बच्चे को क्यों पीट रही है, किसने कहा? ऑप्शन ए मंगम्मा ने, ऑप्शन बी पापपति ने, ऑप्शन सी लक्ष्मी ने और ऑप्शन डी सीता ने। तो प्रश्न संख्या बाईस का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, मंगम्मा ने कहा क्यों रे राक्षसी इस छोटे से बच्चे को क्यों पीट रही है। प्रश्न संख्या तेईस है, नजम्मा मंगम्मा की कौन थी? ऑप्शन ए बेटी, ऑप्शन बी मौसी, ऑप्शन सी बहू और ऑप्शन डी सौतीन। तो प्रश्न संख्या तेईस, नजम्मा मंगम्मा की कौन थी? तो इसका सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा बहू। प्रश्न संख्या चौबीस है, रगप्पा था, रगप्पा रंगप्पा था। ऑप्शन से ए जुआरी, ऑप्शन बी व्यापारी, ऑप्शन सी वकील और ऑप्शन डी किसान।
तो प्रश्न संख्या चौबीस का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, रंगप्पा जुआरी था। प्रश्न संख्या पच्चीस है, इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है। प्रश्न है कि घर के रहते एक घर वाले के रहते एक अच्छी साड़ी नसीब नहीं हुई, ऐसा किसने कहा? ऑप्शन से है मंगम्मा ने, ऑप्शन बी नजम्मा ने, ऑप्शन सी लेखक की पत्नी ने, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या जो पच्चीस है, घर वाले के रहते एक अच्छी साड़ी नसीब नहीं हुई, ऐसा मंगम्मा ने कहा था। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जो आधारित था क्लास टेंथ का जो वर्णिका है उसका जो पहला पार्ट है, जिसका शीर्षक है दही वाली मंगम्मा, जिसके कहानीकार है श्रीनिवास, और इसकी जो मुख्य पात्रा है वो उसका नाम है मंगम्मा और उसकी जो बहू है नजम्मा। तो यह काफ़ी इम्पोर्टेंट पार्ट है और इससे संबंधित VVI Objective Question और उसके आंसर पर आधारित हमारा आज का वीडियो जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है आगामी 2024 में 2024 में टेंथ की जो बोर्ड एग्ज़ाम होने वाली है उसके लिए। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें <clears throat> और बेल आइकन को दबा दें, जिससे जो भी मैं वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो thank you for listening and watching.